Hello and welcome back to my channel Blossom से दिर्जा, आज मैं आपको दिखाऊंगी कि इस बारिश की सीजन में आप कौन कौन से ऐसे fruit plants हैं जो लगा सकते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, हम अपना वीडियो, तो सबसे पहले हम जिस प्लांट की तरफ आते ही, ये हमारा है, मलबेरी का प्लांट जिसे सहतूत का पेड़ भी कहते हैं, इसमें बहुत जल्दी flowering होती है, बहुत जल्दी fruiting होती है, तो ये गमले में लगाने के लिए आपके लिए best option है, इसको आप लगा सकते हैं, और बहुत जल्दी fruiting देखें हम आपको दिखाते हैं, अभी मैंने छे म मैंने पहले ही लगाया है, प्लांट इसमें देखें, fruiting स्टार्ट हो गई है, ये देखें, fruits आने लगें, और बहुत सारे मैं तोड़ भी चुकी हूँ, तो ये बहुत अच्छा option है, आपके लिए बारिश की सीजन में लगाने के लिए इस अच्छे से growth भी होगी, और आप प्लांट लग भी जाएगा, फिर सेकेंड हमारा आता है, नीवो का प्लांट, नीवो में आप बहुत सी वराइटी लगा सकते हैं, गांजी नीवो है हमारा, इसमें भी ये साल भर का ही प्लांट है, लेकिन इसमें नीवो भी निकले होए हैं, और बहुत जल्दी ग्रो करता है, बहुत जल्दी फ्रूटिंग करता है, तो ये भी आपके लिए एक अच्छा उप्शन हो सकता है, फिर हमारा नेक्स्ट आता है, ये चीकू का प्लांट, ये भी बहुत जल्दी फ्रूटिंग करता है, बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है, तो ये भी हमारे लिए बहुत अ इसको तो मैंने अभी दो मैने पहले ही लगाया है यह भी आप बारिस की सीजन में लगा सकते हैं अभी इसकी ग्रोथ उतनी अच्छी नहीं है जैसे जिसे बर्सा सुरूओंगी इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो जाएगी और बहुत फ्रूटिंग भी करेगा यह भी एक स तो इसको भी आप लगा सकते हैं यह तो बहुत अच्छी फ्रूटिंग करता है अपने जब फ्रूटिंग सीजन होता है इसका यह मेरा काफी पुराना तीन-चार साल पुराना प्लांट है और मैं पिछले वीडियो में कही में दिखा चुकी हूँ हूँ उसमें बहुत बढ कर रहा है पर इनमें आपको एक चीज धियान रखनी होगी कि घंबले में लगाने के लिए घ्राफेट प्लांस आते हैं आपको वही लगाने है और फ्रूटिंग जल्दी करते हैं और भी अच्छी लेते हैं और जो नोर्मल प्लांस होता है है वह बहुत ज्यादा बड़े क जाते हैं वो गंबलों में नहीं लग पाते हैं फिर नेक्स हमारा ये नीवू का प्लांट है ये भी कागजी नीवू है और ये भी देखें कितना बढ़ियां ग्रो कर रहा है बारेश की सीजन में इसके भी ग्रोध बहुत अच्छी हो थी एंपर नेक्स हमारा आता है अनार का कि यह आप देख रहे हैं, इतने बढ़ा फ्लावरिंग हो रहे हैं, और यह फ्रूस्किंग भी स्टास हो गई है यह स्टास हो गई यह भी आपके लिए बहुत ऐक्शा यह आपके लिए बहुत अच्छा option है लिए धिढ़ इसी चुची है और बहुत जल्दी ये फ्रूटिंग स्टार्ट कर देता है, ये भी हमारा ग्राफ्टेट वाला ही अनार है, तो आप इसमें हाइब्रेट वेराइटी या ग्राफ्टेट वेराइटी लें तो आपके लिए जादा बड़तर होगा, फिर नेक्स हमारा आजाता है, ये जामून क इसमें ग्राफ्टेट प्लांस में जो हमें ध्यान रखने वाली बात है, वह ये है, कि जैसे आप ये नीचे से देख रहे हैं, इस सकस को तोड़ देना है, हमेशा ध्यान रखना है, कि अगर ये जब्रेश कभी न निकलने पाएँ, अगर ये जान लेंगी, तो ये फिर यह भी देखिए हमारा नीबू का प्लांट है यह थोड़ा गर्मियों के कारण इसके लीव जगरा ज़ड़ गई है लेकिन नीबू अभी इसमें लगा हुआ है तो यह हमारा सीडलेस नीबू है यह भी हमारे लिए एक अच्छा ओप्शन है फिर यह हमारा मैंगो का प्लांट है यह भी आप देख रहे हैं यहां से यह ग्राफ्ट किया हुआ है यहां से यह भी ग्राफ्टेट वाली वराइटी है और देखिए लीव जगरा इसकी जैसे अब आप सोच रहोंगे कि इसमें पॉटिंग मिक्स में कौन सा लाओं किस पॉटिंग मिक्स में प्लांस अच्छे से ग्रो करेंगा तो उसके लिए मैंने अल्रेटी एक वीडियो बना के रखा हुआ है मैं आई बटम में उसका लिंक दे दूंगी आप महां से वह वीडियो इसमें स्टार्ट हो चुकी यह देखिए यह भी मेरा कुल साल भर पुराना ही प्लांट है और यह भी ग्राफ्टेर है देखिए यहां से ग्राफ्ट किया हुए है नसरीज में ग्राफ्टेर प्लांट्स आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे बस इनके रेट थोड़े बहुत जल्दि अक्षे से ग्रो करते हैं , बहुत जल्डी फ्रूटिंग करते हैं और गंमले के लिए बहुत सही रहते हैं नेक्स हमारा जो अच़ह ऐश्का उप्शन वै यह करांदे का, यह बहुत साल करने लगता है करोंडे का आप नार्मल प्लांट लगा सकते हैं इसमें हुइबर याराफ्टेट वरैयटी नहीं चाहिए यह आपके उपर डिपेंड करता है चाहे तो हब हांप वाली वरैयटी लगा सकते हैं भर यह नर्मल हमारा देसी करोंडे का पेन और ये भी बहुत जल्दी फ्रूटिंग करने लगते हैं तो इसमें हमें ज्यादा पैसा करने की जरूवत नहीं है नॉर्मल वराइटी भी हम इसमें यूज कर सकते हैं और ये है तर्बूस की बेल ये भी आप इस सीजन में लगा सकते हैं बहुत अच्य से बढ़ेगी अग्शुलि क्या होता है गर्मियों के वाज़े से बहुत सी बेखे Everybody यह बारिशे शुरूरू थी बहुत बढ़िया से फ्लाविंग्शो करने लगते हैं इसके बगल में आप की मेरा उस साफ्रू। होगे देखे कितनी बढ़ियां फ्रूटिंग कर रहा है फ्लावरिंग भी मैंने पुछले वीडियो में भी आपको दिखाया है कि विंद्री की कितनी बढ़ियां फ्रूटिंग हुई है और मुझे बजा से खरीबने के जरूरत नहीं पड़ी अम्रूट की मेरे पास तीन वेराइटी है एक तो मेरा ब्राउन फ्लोर में लगा हुआ है और यह वाला जो है यह हमारा पिंक गौवा है अंदर से पिंक निकलता है और मैं इसके आपको वीडियो दिखाऊंगे जब इसकी फ्रूटिंग हुई थी इतने बड़े-बड़े है तो अम्रूट भी आपके लिए बहुत अच्छा ओप्शन है जो आप लगा सकते हैं इनको आप इस तरह के प्लास्टिक के पॉट्स में लगा सकते हैं या फिर आप जो पेंट के आपकी बाल्टियां होती है उनमें लगा सकते हैं 20 लीटर वाली या जो बड़ी-बड़ी चावल की बोरिया होती है उनमें भी आप लगा सकते हैं और आप देखी लेंगे जो मैंने पहले वीडियो बनाया है उससे की कौन सा स्वाइल मिक्स यूज़ करना है तो यह था हमारा आज का वीडियो हमारे स्वूट प्लांस के बारे में कि आप स्वूट प्लांस कौन का स और अगर आपको वीडियो अच्छा हो लगा हो तो प्लीस कमेंट करिएगा और अगर आप हमारा वीडियो पेस्बूक पर देख रहे हैं तो प्लीस पॉलेबाट करिएगा और और वीडियो प्लीस कायगी करिए झाल टाफ झाल प्लीस कर दो तो वीडियो अगर आपको अपको प्ली बदाल गला आपको अगर योगरे आपको अगर अपको प्लीस